हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के एक और फ्रेश वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। मेरा नाम अमित है और आप देख रहे हैं एडवाइस Express. आज की इस वीडियो में आप लोग थंबनेल देख करके तो समझ ही गए होंगे कि Axis Bank का जो पहले zero balance A S A P account था, अब वह zero balance account नहीं रहा। अब उसमें आपको यदि आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर दस हज़ार रुपये मेंटेन करके चलना पड़ेगा, यानी कि दस हज़ार रुपये आपको बैलेंस रखना पड़ेगा मंथली। साथ ही यदि आप यहाँ पर इंस्टेंट अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको जो पहले दस हज़ार रुपये लगता था, अब वहाँ पर ये पंद्रह हज़ार आपका लगेगा। ये आपका नया अपडेट निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर हम दिखा दें, ये Axis Bank का वेबसाइट आप खोल लेंगे W W dot Axis bank dot com, तो आपको इस तरह से नज़र आएगा। यहाँ पर देखिए थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सप्लोर प्रोडक्ट है, इस पर यदि आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको अकाउंट दिखाई देगा और यहाँ अकाउंट पर दिखाई देने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देता है सेविंग अकाउंट, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है A S A P instant saving account, जो कि पहले आपको यहाँ पर देखिए डेबिट कार्ड आपको मिलता है, online rewarded physical debit card with three X rewarded daily A T M withdrawal limit of R S पचास हज़ार। और प्रोडक्ट फीचर में आपको मिल जाता है instant virtual debit card Aadhaar O T P based account opening, यानी कि ये आधार के ओ टी पी से आप इसको तुरंत अकाउंट ओपन कर सकते हैं अपने आधार नंबर से आप घर बैठे। अब यहाँ पर अर्न एक्सिस रिवार्ड पॉइंट, यहाँ पर आपको रिवार्ड पॉइंट भी देखने को मिलता है। यहाँ पर यदि आप एक्सप्लोर मोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सारा डिटेल यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर पहले ये आप लोगों को जानकारी दे दें कि ये account A S A P account पहले zero balance account होता, पहले zero balance account होता था, लेकिन अब यहाँ पर आपको बैलेंस मेंटेन करके रखना पड़ता है। और यहाँ पर यदि अकाउंट आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको तुरंत अकाउंट नंबर चाहिए, तो आपको यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको ऐड करना पड़ेगा, जो कि पहले था आपका दस हज़ार रुपये आपको ऐड करने पर ही आपको अकाउंट नंबर मिल जाया करता था, लेकिन अब यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको ऐड करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए Aadhaar plus PAN plus three minute, यानी कि आधार कार्ड और पैन कार्ड और तीन मिनट के बाद आपको तीन मिनट के अंदर आपको S A S A P instant saving account एक ओपन हो जाएगा आपको घर बैठे। अब यहाँ पर ऑफ़र में देखेंगे तो आपको यहाँ पर ऑफ़र दिखाया जाता है, क्या क्या ऑफ़र है।
अब यहाँ पे डाउनलोड एक्सिस मोबाइल, आप एक्सिस मोबाइल डाउनलोड करके एक्सिस मोबाइल का जो मोबाइल बैंकिंग है उसको यहाँ पर यूज कर सकते हैं। A S A P instant saving account है ये। यहाँ पर instant account opening minimum monthly balance R S दस हज़ार रुपये। आपको दस हज़ार रुपये तो यहाँ पर लेके चलना ही पड़ेगा मंथली, और साथ ही आपको initial funding as low as पंद्रह हज़ार, यानी कि आपको यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको फंडिंग करना होगा, तभी आपका अकाउंट यहाँ पर यहाँ पर देख रहे होंगे कि आपको दिखाई देता होगा इनिशियल फंडिंग पंद्रह हज़ार, जो कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये आपको यहाँ पर पे करेंगे, इनिशियल फंडिंग करेंगे तो ही आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया जाएगा। यदि आपने अकाउंट नहीं ओपन किया है आप Axis Bank में, तो आप हमारा वीडियो देख करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ऊपर में आई बटन पर क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप वहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं कि Axis Bank में अकाउंट ओपन घर बैठे कैसे करते हैं। अब यहाँ पर आपको मंथली बैलेंस जो रखना होगा ये दस हज़ार रुपये रखना होगा। और यहाँ पर फ्री वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी दिया जाता है। अब यहाँ पर यहाँ पर देखिए इंस्टेंट अकाउंट ओपनिंग लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको you can open your Axis A S A P account with a few minute using your Aadhaar and PAN detail. यहाँ पर आधार और पैन डिटेल देकर के आप तुरंत यहाँ पर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ब्रांच your choice, यानी कि आप अपने मन मुताबिक से यहाँ पर ब्रांच भी चूज कर सकते हैं, यानी कि आप रहते हैं किसी और शहर में और चाहते हैं आपका ब्रांच किसी और शहर में हो, तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। बहुत लोगों के साथ समस्या ये होती है कि उनका घर होता है और घर से बाहर वो नौकरी करने के लिए आते हैं, तो क्या करते हैं वो अकाउंट अपना ओपन कराना चाहते हैं गांव के एड्रेस पर, यानी कि जिस शहर गांव के जिस नज़दीक शहर है उसमें अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, तो यहाँ पर इनको अकाउंट उनका ओपन हो जाएगा अपने नज़दीकी शहर के ब्रांच में। अब यहाँ पर आपको कम्प्लीटली वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिलता है। यहाँ पर यदि आप अकाउंट ओपन कराते हैं Axis Bank में A S A P account, तो आपको यहाँ पर वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको online rewarded physical debit card आपको मिलता है, यानी कि आप डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड से आप कोई भी सामान खरीदते हैं या आप मनी निकालते हैं कहीं से, एटीएम से पैसा निकालते हैं, तो आपको यहाँ पर रिवार्ड भी दिया जाता है। रिवार्ड मतलब आपको पॉइंट दिया जाता है, उस पॉइंट को आप बाद में एक्सचेंज करके मनी में कंट्रोल मनी में उसको डाइवर्ट कर सकते हैं, बाद में उस पैसे को आप मनी में बदल सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर आपको मिल जाता है।
इसके बाद आपको यहाँ पर हम बात करें कि इसमें अकाउंट कैसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को मैंने बता दिया है कि अकाउंट ओपन कैसे किया जाता है। तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। मैंने वहाँ पर पूरा डिटेल में दिया है। फिर भी आपको यहाँ पर हम बता दें, यहाँ पर दो सिस्टम से आप ओपन कर सकते हैं, या तो फिर Axis Bank के मोबाइल ऐप से, और यहाँ पर या तो आप यहाँ पर लिखा हुआ है open Axis A S A P account, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए let's get start लिखा हुआ, यहाँ पे ओपन विथ आधार है, यानी कि आधार कार्ड को यहाँ पर ज़रूरी है। ओपन विदाउट आधार यानी कि बिना आधार कार्ड के भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर अकाउंट ओपन नहीं होगा। इसलिए आप लोग यहाँ पर आधार कार्ड को ज़रूर रखिए पास में, तभी अकाउंट ओपन अपना कीजिए। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर लेना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे अब आपको यहाँ पर आपका नाम फिलअप करना है, यानी कि अपना नाम यहाँ पर फिलअप कर दीजिए। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर दीजिए, जो मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड के साथ लिंक किया हुआ है उस नंबर को यहाँ पर ही डालिए। यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है आधार कार्ड, यहाँ पे आधार नंबर आपको देना है। आप यहाँ पर आधार वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हैं। इसके आपको यहाँ पर पेन नंबर टाइप कर देना है। पेन नंबर टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर यस कर लेना है। आप इसमें नोन मत कीजिएगा, या आप एस कीजिएगा तभी आपका यहाँ पर अकाउंट ओपन होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे में है एग्री, इसको आपको टर्म एंड कंडीशन को इसको पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से पढ़ भी सकते हैं, नहीं तो इस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। तो मैंने पूरा प्रोसेस बताया है कि Axis Bank में asap अकाउंट कैसे ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है minimum monthly balance R S दस हज़ार रुपये, यानी कि आपको दस हज़ार रुपये तो मंथली रखना ही होगा। पहले ये zero balance रहा करता था asap अकाउंट में। यदि आप Axis Bank का पहले अकाउंट ओपन करते तो आपको यहाँ पर zero balance maintain करने की ज़रूरत नहीं थी, आपको zero balance में ही अकाउंट ओपन हो जाया करता था। लेकिन अब आपको यहाँ पर दस हज़ार रुपये तो आपको मंथली बैलेंस रखना होगा। साथ ही यहाँ पर इनिशियल फंडिंग आपको पंद्रह हज़ार रुपये देना होगा, तभी आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर मिलेगा। आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा लेकिन आपका अकाउंट नंबर आपको नहीं मिलेगा। तो अकाउंट नंबर आपको चाहिए तो आपको यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको तुरंत देना होगा, यानी कि जिस समय आप अकाउंट ओपन करेंगे आपको वहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको जमा करना होगा। किसी भी आप किसी भी तरीका से आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसमें अकाउंट ओपनिंग के समय में आपको यहाँ पर ऑनलाइन जमा करना होता है। आप यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से या फिर आप नेट बैंकिंग के थ्रू या फिर कोई बैंक में आपका कोई किसी बैंक का एटीएम कार्ड है तो आप इस एटीएम कार्ड का नंबर डाल करके भी यहाँ पर पे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर आप लोगों को जानकारी हो गया होगा कि Axis Bank का नया रूल क्या आ चुका है। तो आप लोगों को कोई कमेंट हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye, take care.